ओम शांति। 12 दिसंबर 2021 की अव्यक्त मुरली से होमवर्क। आज की अव्यक्त मुरली है योग युक्त युक्ति युक्त बनने की युक्ति। आज बेहद का बाप हम बच्चों को न्यारेपन और प्यारेपन की विशेषताएं वर्षे में देकर सच्चा योगी, सदा योगी, सिद्धि स्वरूप बनने की बेहद प्राप्ति कराने के लिए आए हैं। Aaj ki Murli se हम स्वमान लेंगे, मैं सच्चा योगी, स्वतः योगी हूँ। Aaj ki Murli se गुण लेंगे संतुष्टता का, और Aaj ki Murli se चिंतन का विषय लेंगे कि सिद्धि स्वरूप कैसे बनते हैं और सिद्धि स्वरूप आत्मा को वर्तमान और भविष्य में क्या प्राप्तियां होती हैं। तो Aaj ki Murli se जैसे स्वमान हमने लिया सच्चा योगी, सच्चा योगी बनने की विधि बाबा ने बताई, एक बाबा दूसरा ना कोई। सारा दिन आज हम ये स्मृति में रखेंगे और तीसरा नेत्र जो बाबा ने दिया है उसको खुला रखेंगे। इसके लिए देही अभिमानी बनना होगा। देह अभिमान में आने से तीसरा नेत्र बंद हो जाता है। और ये चेक करना होगा कि बाबा ही मेरा संसार है और बाबा में मेरा संसार है। सारा दिन इस स्मृति में रहेंगे तो सच्चे योगी बनेंगे। स्वतः योगी अर्थात नेचुरल योगी और सदा योगी बनने की विधि Aaj ki Murli में बाबा ने बताई। सारथी और साक्षी समझकर चल, चलना है और सारा दिन अपने आप को चेक करना है। थोड़ी थोड़ी देर के बाद मैं आत्मा सारथी हूँ, तो इसी को ही फॉलो फादर कहेंगे। जैसे ब्रह्मा बाबा ने कहा ये शरीर शिव बाबा का है, तो ब्रह्मा बाबा ने शरीर को सारथी होकर यूज़ किया, और शिव बाबा ने कहा ये शरीर ब्रह्मा बाबा का है, तो शिव बाबा ने भी उस शरीर को सारथी होकर के यूज़ किया। तो सारथी बनने की जो विधि बताई है, इस विधि से हम आत्मिक स्थिति का अनुभव करते हैं। सारथी का अर्थ ही है कर्म इंद्रिय जीत, कर्म इंद्रियों को अधिकारी बन करके यूज़ करना है। जो सारथीपन की स्थिति है ये न्यारापन और प्यारापन की स्थिति स्वतः बना देती है। सारथीपन की स्थिति से स्व उन्नति के शुद्ध संस्कार इमर्ज रूप में रहते हैं। सारथीपन की स्थिति एक तरह से वशीकरण का मंत्र है, जो देह अभिमान के कारण आत्मा में जो पांच विकारों के भूत की प्रवेशता हो जाती है, तो सारथीपन की स्थिति से इन भूतों को भगाया जा सकता है।
तो सारथीपन की स्थिति हमें स्व उन्नति में भी मदद करती है और साक्षी होने में भी मदद करती है। जो भी हम इन आंखों से देखते हैं, सुनते हैं, करते हैं, उन सब बातों से हम निर्लेप रहते हैं और माया से भी निर्लेप रहते हैं। तो इसी तरह हम बाप समान बनने का पुरुषार्थ कर सकते हैं। आज इन दो बातों पर अटेंशन रखकर सारथी और साक्षी संतुष्ट रहने के लिए आज हम अटेंशन देंगे कि संतुष्टता तब होगी जब ड्रामा याद होगा और मेरे को तेरा कर देंगे। और चिंतन का विषय है सिद्धि स्वरूप बनना है, तो सिद्धि स्वरूप बनने के लिए आज अमृत वेले से रात तक के हर कार्य को विधि पूर्वक श्रीमत प्रमाण करेंगे तो सिद्धि स्वरूप बन जाएंगे, जिसका यादगार मंदिरों में है कि देवताओं को उठाना, सुलाना, खिलाना कैसे यादगार रूप में है, तो उसको आज हम चिंतन करेंगे और भी सिद्धि स्वरूप बनने और प्राप्तियों का। ओम शांति।